अब ये शो शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन हैं कि आप सभी अपने एयरफोर्स लगा लीजिए, हाथों में पॉपकॉर्ण ले लीजिए, लाइट्स आफ कर लीजिए and let's take you to the journey. जब ये शब्त किसी के सामने बोलो, तो उसके चहरे पर एक अलग सी ही चमक और एक छोटी सी स्माइल तो आ ही जाती है। पूरे ग्लास का Unity and Diversity Code को फॉलो करते हुए किये जाने वाले मास बंक्स, हॉस्चल्स और मेस्ट में किये जाने वाले घोटाले, कॉलेज में हुई लडाईया, दोस्तों के साथ की जाने वाली मस्ती and so and so. तो आज आपको लेकर चलते हैं एक ऐसे ही कॉलेज और अपस, I mean University के सेर पर। बनस्थली, वैसे तो ये वोर्ट's largest woman residential university है, with a saying that it is a university with a difference. But in the year 2020, जब पूरा देश बंध था, सब कोरोना नामक मयावी राक्षस से लड़ रहेती, तब ऐसे उनिवर्सिटी में बहुत सारी लड़किया admission लेती हैं. अब उस मयावी राक्षस के कारण, डेर से दो साल चला जाता है ओनलाइन ग्लासेस में, ओनलाइन ग्रुप्स बंते हैं, ओनलाइन फ्रेंशिप भी होती हैं, बट अब सब को इंतुजार होता है कि कब हमें बुलाया जाएगा, कब हम अपने दोस्तों से मिलेंगे. हाई गाईज, हाई गाईज, हाई गाईज, तो यह सस्ती ही फैन मीड है, फिर आता है यह ट्वेंटी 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 टू, जब हमारा इंतजार पूरा होता है, अब फाइनली पहुचते हैं, बनस्तली विद्या पीट, अब हीर, आग कॉलेज लाइफ बिकन्स, रोज सुबह जल्दी उठकर कॉलेज जाना, फिर लंच टाइम में होस्टल आने के बाद, दोबचे वाली क्लास लेने के लिए अपनी प्यारी सी खाने के बाद आने वाली नीम को रूम पर ही छोड़ कर जाना, हाँ वो अलग बात है कि वो हमारा पीछे-पीछे क्लास तक आ जाती थी, अब ये टाइम था हमारे फाउंडेशन और वोकेशनल कोर्सिस की क्लासिस का, जिसको लेने के लिए शाहिदी कोई रेडी होता था, बट एक attendance नाम का मयावी राक्षिस हमारे सर पर घूमता रहता था, जिसकी वज़े से ये क्लास लेना compulsory सा हो गया था, इसी बीच कुछ लड़ाईयां भी हुई, बहुत सारी मस्ती भी, आगे क्या करना है का डर, दोस्त के साथ ऐसी मस्ती, साथ में रहना, खाना, ना कर पाने का गम, सेमेस्टर में अच्छे करने का अटेंशन और बहुत कुछ, तो सभी लग जाते हैं अपने इतने सारी एमोशन्स को बैलन्स करने में, सब एक दूस्तरे के लाप कोड्स, शर्ड्स पर अपने विश्ष लेकते हैं, ओ, आई मीन इस्क्राबलेंग, ये देखकर हम भी अपने डायरी उठाते हैं और बहुत जाते हैं अपने दोस्ते के रूम पर, अब बहुत से दोस्त ऐसे भी हैं जिनसे हमने डायरी एक फान ही पहें, कोई गुस्ता मत हो ना, अब सब लग जाते हैं अपनी अपने विश्ष फीलिंग्स, इमोशन्स और जितनी भी हमने मेमरी साथ में बिताई हैं उन सब को नोट डाउन करने में, इस फोलो? हाइ डैनिज, हलो एलो एलो नित्या, हलो, हलो एलो गाइज, जो भी ये चैरल देख रहे हैं, हलो हलो हलो, अब इसन से टाइम, वन एवर्यवाँ स्टार्स रिकॉलिंग दियर मेमरी, अब ये वो टाइम है, जब सारे अपनी सारी memories को college memory नाम के folder में save करने लगते हैं अब ये folder एक ऐसा folder है जो आपको शायद किसी भी computer में नाम मिले But this is the folder that stays in the heart of all अब भले ही semesters की कितनी भी tension हो भले ही exam दो दिन बाद हो But सब जब जाते हैं to collect as many memories as possible क्योंकि हो सकता है हम में से बहुत से लोग अपने masters के लिए वापस आए But we will not get to meet the same group of craziest individuals that we created memories with And this is why we all scrubble the church, the lab courts and the diaries of all And we begin to spend the time together फिर आती है बारी packing करने की हम सभी packing में लग जाते हैं with a heavy heart इस ताइम हमें घर जाने की graduate होने की खुशी तो होती है बत अपने दूसों को छोड़ देने का गम भी बहुत होता है Although our college life began online, but it beautifully ended offline And it is well said that अन्त भला तु सब भला That is, all's well if it ends well With these lines, we come to the end of the journey of biotech patch 2020-2023 अगर आपको ये वीडियो पसंदाई, do hit the like button Share this video with your friends Comment down what you feel And also, don't forget to subscribe the channel if you are new Till then, bye-bye